Hello friends and welcome to my channel Deeps Kitchen. 10 minute के अंदर बनाएँ सूजी का व्रत वाला हलवा। हाँ जी, बिल्कुल ठीक सुना है आपने, झटपट बनने वाला हलवा बनाएँगे आज हम। ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक मोटी कढ़ाई ले ली है और उसमें मैंने बारीक वाली सूजी ली है। सूजी मैंने एक कटोरी ली है। आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम सूजी रख सकते हैं। यहाँ पे मैं एक कटोरी सूजी का हलवा बना रही हूँ। सूजी को जो है हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे, इसे ऐसे हम भून लेंगे और इसको हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए, भूरा रंग आ जाए, इतना ही हम भूनेंगे। यहाँ पे मैंने डाला है देसी घी। देसी घी मैंने लिया है आधी कटोरी। जिस कटोरी का नाप हम सूजी के लिए ले रहे हैं उसी कटोरी का नाप या मेजरमेंट कह सकते हैं, वो ही हम मेजरमेंट रखेंगे। हमने अच्छे से इसको भून लिया है देसी घी में। अब यहाँ पे हम पानी डालेंगे। उसी कटोरी से हमने नाप करके यहाँ पे पानी डाला है। शुरू में मैंने थोड़ा-थोड़ा करके डाला है क्योंकि एकदम से हलवा गर्म होने की वजह से इसमें छींटा आ सकती है, तो पहले मैंने थोड़ा-थोड़ा करके डाला है पानी। उसके बाद यहाँ पे मैंने चार कटोरी पानी ले लिया है। इसका ये रेशो रहेगा, एक कटोरी सूजी, आधा कटोरी देसी घी और चार कटोरी पानी। यहाँ पे मैंने ली है चीनी। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने जितना सूजी ली है उतना ही मैंने यहाँ पे चीनी ली है। चीनी मैंने ली है एक कटोरी। अब इसको भी मैं डाल करके मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे जो है जैसे जैसे पानी जो है वो सूजी में मिक्स होता चला जाएगा, घुलता चला जाएगा, तो हमारी जो चीनी है वो भी घुल जाएगी और साथ में जो हमारी सूजी है वो फूलने लग जाएगी और हमारा हलवा धीरे-धीरे बनने लग जाएगा। यहाँ पे जो फ्लेम है वो मैंने मीडियम कर दी है। मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही मैं इसे बनाऊंगी। ये देखिए कितने आसानी से और कितने अच्छे से हमारा हलवा बनके तैयार हो गया है। और जो देसी घी मैंने डाला था एक कटोरी, उसमें से मैंने एक चम्मच रोक लिया था, वो एक चम्मच देसी घी मैंने लास्ट में डाला है। लास्ट में देसी घी थोड़ा सा ज़रूर डालें, इससे जो हमारे को खुशबू बहुत अच्छी आती है हलवे की खाते हुए, और साथ ही यहाँ पे हलवा जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है दिखने में, शाइनिंग भी आ जाती है हलवे में। अब देखिए हमारा जो हलवा है वो बन कर के तैयार हो गया है, बिल्कुल रेडी हो गया है। दस मिनट के अंदर बन जाता है झटपट ये हलवा। आप भगवान जी को भोग लगाइए और इसको प्रसाद को सबको खिलाइए। और हाँ, मुझे Subscribe ज़रूर करिएगा।